नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्रों और साथियों, शुक्रवार का दिन है, मां लक्ष्मी का दिन है और आज के दिन ओम लंग लक्ष्मय नमः इस मंत्र का जाप करते हो मां लक्ष्मी के श्री चरणों में ग्यारह कमल घटे के दाने अर्पित करिए और आज माई के श्री चरणों में कमल का इत्र जरूर लेप करें, जरूर लगाएं, आपके कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। अद्भुत है ये, करके देखिएगा। नमो नारायण। कुछ लोगों ने कहा साहब आज शुक्रवार का दिन है, माँ लक्ष्मी की कृपा कैसे मिले, तो शुक्रवार का व्रत रखिएगा, एक समय भोजन करिए, खटाई नहीं ले, भूमि शयन करें, मीठा भोजन करें। और आज श्रद्धा अनुसार पवित्र सफेद कपड़े में चावल, घी, चावल किसी पात्र में घी, शक्कर, मिश्री, दही, कपूर, श्रृंगार की सामग्री माँ का ध्यान करते हुए किसी गरीब को दान दे दीजिएगा। सफेद कपड़ा, चावल, घी, शक्कर, मिश्री, दही, कपूर और श्रृंगार की वस्तुएं किसी गरीब महिला को दान में दे दीजिएगा। हर कष्ट और हर परेशानी से छुटकारा मिले। आप ऐसा व्यवसाय में लाभ चाहते तो आज, आज के दिन राहु काल के दौरान एक चांदी का सिक्का, एक कौड़ी, एक गोमती चक्र और मोती शंख को श्वेत वस्त्र में लपेटकर धन वाले स्थान में रख दीजिएगा और हर रोज धूप और दीप दिखाइए, केसर का तिलक करिएगा शंख पर, देखिएगा कैसे व्यवसाय में लाभ बढ़ता है। नमो नारायण। पंद्रह अप्रैल आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। पंद्रह अप्रैल आपका जन्मदिन है या फिर शादी की सालगिरह है, ये उपाय वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह पति पत्नी दोनों इस उपाय करो, अगर, अगर आपका जन्मदिन है आप खुद इस उपाय को करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत राहु काल के दौरान श्रद्धा अनुसार कच्चे चावल सफेद कपड़े में बांधकर अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार उतारिए और किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दे दीजिए। मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए मां लक्ष्मी के श्री चरणों में ओम श्रीम नमः सत्ताईस बार जाप करें और ग्यारह इलायची अर्पित करें। पूजा में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं। ओम मां लक्ष्मी देवी नमः इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करें। तत्पश्चात पांच इलायची उसमें से लीजिए, सफेद कपड़े में बांधकर अपने पास पूरे सप्ताह रखिए। अगले शुक्रवार पहले वाली इलायची किसी पेड़ के नीचे रख दे। अब सात इलायची बच गई, उन्हें श्रद्धा पर उठा ले और उन्हें सात सुहागन महिलाओं को बांट दीजिएगा। पुनः विधि इस क्रिया को दोहराते रहे। नई इलायची अपने पास रखें। ये उपाय हर शुक्रवार को करें और साल भर करिए, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण, नमो नारायण।